उनहत्तर हज़ार भर्ती कोर्ट अपडेट में तीन बजकर पचास मिनट की शार्प कोर्ट अपडेट लेकर हाजिर हुए इस वीडियो के माध्यम से। जैसा आप सभी को पता है कि ऐश्वर्या भाटी मैम जो माननीय एएसजी हैं भारत की, उन्होंने सरकार के पक्ष की तरफ से अपना पक्ष रखा है, बहुत तगड़े तरीके से पक्ष रखा है। हालांकि सर आपके माननीय ललित जी बार बार इस पर काउंटर प्रश्न कर रहे हैं, जिसका जवाब उनकी तरफ से बहुत बखूबी दिया जा रहा है। तो इन्हीं प्रश्नों के बीच में जब उन्होंने बात रखी कि प्रत्येक वर्ष दस हज़ार के लगभग शिक्षक रिटायर होते हैं और लगभग हमारे पास पचास हज़ार सीटें हैं, जिस पर हम आगे भविष्य में मौका दे सकते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ योग्य योग्यतम व्यक्ति को। और फिर इसी इन्हीं क्रम में उन्होंने ए टी आर ई दो हज़ार अट्ठारह दो हज़ार उन्नीस के बीच में डिफरेंस क्रिएट किया। फिर इन्होंने कट ऑफ पर अपनी बात प्रारंभ की। कट ऑफ पर जैसे बात प्रारंभ हुई तो उन्होंने एकदम स्पष्ट बोला कि सरकार अपना तय मानक रख सकती है अपने हिसाब से, नंबर ऑफ कैंडिडेट के हिसाब से। तो ललित साहब ने एकदम स्पष्ट बोला है कि रिजल्ट निकालने से पहले आपको कैसे पता चला कि साठ और पैंसठ प्रतिशत कट ऑफ सही रहेगा इस भर्ती प्रक्रिया के लिए, जिस पर उन्होंने एकदम स्पष्ट बोला है कि जो टीईटी होता है वो पचपन और साठ प्रतिशत कट ऑफ पे होता है, तो उसी के लिहाजे हमने पाँच प्रतिशत बढ़ाकर साठ और पैंसठ प्रतिशत कट ऑफ किया है, जो हमारे ये तय मानक है। बहुत ही तगड़ा तरीके से काउंटर अटैक इधर से आपके पक्ष की तरफ से माननीय भाटी मैम के द्वारा दिया गया सर को। फिर इसके बाद जो काउंटर बहुत तगड़े तरीके से रखे, उन्होंने क्या रखा है कि ए टी आर ई दो हज़ार अट्ठारह में इन सभी शिक्षा मित्रों को ये पता था कि कट ऑफ चालीस और पैंतालीस प्रतिशत है, तो सिर्फ और सिर्फ आठ हज़ार के लगभग ही ये भर्ती क्यों पास, शिक्षा मित्र क्यों पास हुए। और यहाँ पर ये कहना कि दो हज़ार उन्नीस वाले ए टी आर ई में हमको पता होता तो हम बहुत बेटर कहते, ये बिल्कुल सरासर गलती है इनके द्वारा। तो इस प्रश्न का उत्तर बहुत ही अच्छे तरीके से रखा गया। ललित सर का जो ये प्रश्न था कि कट ऑफ क्या रखा जाना चाहिए था और साठ पैंसठ आपने रिजल्ट निकालने से पहले कैसे जान लिया कि सही रहेगा, उस पर उचित उत्तर उन्होंने टीटी को बेसिस बनाते हुए चार लाख दस हज़ार अभ्यर्थियों की संख्या को देखते हुए बहुत अच्छा उत्तर दिया है। बाकी की लेटेस्ट अपडेट के लिए बने रहिए।